अगर आपके अंदर भी जानवरों के लिए प्यार और देखभाल करने वाला स्वभाव है तो आप इसे अपने करियर के विकल्प के रूप में भी चुन सकते हैं, जिसे Veterinary Science के नाम से भी जाना जाता है। Veterinary Science में करियर पेशेवरों द्वारा पशुओं और जानवरों को उपचार प्रदान करने से संबंधित होता है और इन पेशेवरों को Veterinary डॉक्टर के रूप में जाना जाता है और उन्हें पालतू जानवरों या घायल जानवरों की चिकित्सा स्थितियों और रोगों के निदान, उपचार और रिसर्च में प्रशिक्षित किया जाता है। आज animal stem cell engineering, concepts of aquatic biotechnology, animal biochemistry और बायोटेक्नोलॉजी, एनिमल क्लोनिंग आदि जैसे उन्नत तकनीकों के विकास के साथ Veterinary Science ने एक अलग स्तर हासिल किया है और इसी कारण आज कई उम्मीदवार इसमें अपना करियर बनाने के लिए आगे आना चाहते हैं, जो कि वे अपनी 10+2 की परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद ग्रेजुएट डिग्री सिलेबस के रूप में शुरू कर सकते हैं। हालांकि आज हम भारत में पशु चिकित्सा विज्ञान यानी कि Veterinary Science के बारे में जितना जानते हैं, यह उससे कहीं ज्यादा अधिक है और कोई भी मेहनती उम्मीदवार इस क्षेत्र में बड़ी सफलता प्राप्त कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं career in Veterinary Science and कौन कौन सी Veterinary Science की डिग्री है। ऐसी ही अमेजिंग इंफॉर्मेशन जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Courses in Veterinary Science, animals का डॉक्टर बनने के लिए उम्मीदवारों को Veterinary Science की डिग्री प्राप्त करने की आवश्यकता होती है, चाहे वह ग्रेजुएट हो, मास्टर हो या फिर पीएचडी की डिग्री हो। और आज भारत में कई इंस्टीट्यूट जो Veterinary Science के क्षेत्र में कई डिग्री प्रदान करते हैं। Bachelor courses in Veterinary Science, course number 1 bachelor of Veterinary Science and animal husbandry, duration 5 year. Course number 2 BVSc in animal production and management, duration 4 year. Course number 3 BVSc in veterinary medicine public health and hygiene, duration 4 year. Course number 4 BVSc in animal genetics and breeding 5 year. Course number 5 BVSc in veterinary surgery and radiology, duration 5.5 year. Master courses in veterinary science, master of veterinary science, duration 2 year. Doctoral courses in veterinary science, doctor of philosophy, duration 3 year. Eligibility for career in veterinary science, Veterinary Science के किसी भी कॉलेज का हिस्सा बनने के लिए एक उम्मीदवार को इनमें प्रवेश लेने का पात्र होना चाहिए। और भारत में किसी भी Veterinary Science कॉलेज में प्रवेश के लिए दो प्रमुख आवश्यकताएं हैं, जो कि है subjects required for veterinary science. Veterinary science में कैरियर शुरू करने के लिए उम्मीदवारों को 12वीं की एजुकेशन में फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी का अध्ययन करना आवश्यक है। इसके अलावा कुछ कॉलेजों में उम्मीदवारों द्वारा 12वीं में अनिवार्य विषयों में से एक के रूप में अंग्रेजी को रखने की भी आवश्यकता होती है।
Education qualification for veterinary science. Veterinary science में ग्रेजुएट की डिग्री हासिल करने के लिए उम्मीदवारों को मिनिमम पासिंग मार्क अंकों के साथ अनिवार्य विषयों के रूप में फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के साथ किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से बारहवीं कक्षा पूरी करने की आवश्यकता होती है। हालांकि जो उम्मीदवार पशु चिकित्सा विज्ञान में मास्टर डिग्री हासिल करना चाहते हैं, उन्हें संबंधित शाखा में अच्छे प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक की डिग्री पूरी करनी होगी। Entrance exams for veterinary science. आज भारत में Veterinary Science में डिग्री प्रदान करने वाले अधिकांश कॉलेज प्रवेश परीक्षा के आधार पर ही उम्मीदवारों का प्रवेश लेते हैं, जिनमें से कुछ परीक्षाएं हैं NEET and other state exam है। Top university for veterinary science number एक इवरी इजातनगर बरेली, दो गढ़वासू लुधियाना, तीन जीबीपीयूएट पंतनगर, चार एनडीआरआई करनाल, पाँच राजुवास बीकानेर, छह तनुवास चेन्नई, सात स्क्वास्ट कश्मीर और भी बहुत कॉलेज एंड यूनिवर्सिटी है। अगर आपको अदर कॉलेजेस के बारे में जानना है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। Skills required veterinary science, clinical skills, lab research skills, साथ ही परेशान पालतू मालिकों से निपटने के लिए सॉफ्ट स्किल्स होनी चाहिए। Understanding of scientific literature, modern practices and advanced research, willingness to learn technology feature, team player इत्यादि। Different job roles in veterinary science. उम्मीदवारों द्वारा Veterinary Science में स्नातक की डिग्री पूरी कर लेने के बाद उनके सामने कई तरह के नौकरियों के अवसर मौजूद होते हैं, जिनमें वो अपना एक बेहतरीन करियर बना सकते हैं, जिनमें से कुछ है: एक एनिमल वेटरनरियंस, दो इक्वाइन veterinarian, तीन फूड एनिमल वेटरनरियंस, चार food safety and inspection veterinarians, पाँच Veterinary डर्मेटोलॉजिस्ट, छह रिसर्च वेटरनरियंस, सात Veterinary फार्माकोलॉजिस्ट इत्यादि। Recruiting sectors for veterinary science in India. Veterinary science में करियर के लिए मुख्य भर्ती क्षेत्र ज्यादातर अस्पतालों या क्लिनिक को ही माना जाता है। हालांकि यह फैक्ट बिल्कुल भी सही नहीं है। आज भारत में Veterinary Science के क्षेत्र में कई ऐसे भर्ती क्षेत्र है जहां इसके एक उम्मीदवार को अच्छी नौकरी मिल सकती है, जैसे कि veterinary hospitals and clinics, government animal husbandry departments, agriculture sectors, zoological parks, poultry farms, defence dog training centres, research centres and institutes, hospitals, laboratories, aviaries, wildlife sanctuaries, slaughter houses, animal breeding centres, private clinics, pharmaceutical industry, shelter houses, farms and ranches, animal nutritional centre, social advocacy organisations, university lecturer, food supplement industries.